हाय फ्रेंड, मैं अपूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MP SUCCESSORS में। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ मध्य प्रदेश में जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट होने वाले हैं 2020 में, उनकी जो टेंटेटिव एग्जाम डेट थी, तो क्या ये एग्जाम इन टेंटेटिव डेट पर हो पाएंगे या नहीं, इसके बारे में पूरा डिस्कस करूंगी। और आज मैं आप लोग को बताऊंगी कि देखिए आज तीन जून है और जून से ये जो एग्ज़ाम है वो स्टार्ट होने थे। तो आप देखिए जो पहला एग्ज़ाम था वो pre polytechnic entrance test था, यानी कि पीपीटी 2020। तो ये जो entrance test था इसकी जो टेंटेटिव एग्जाम डेट थी वो बीस इक्कीस जून 2020 थी। तो आज हम इसी पे बात करेंगे जो एग्ज़ाम डेट थी। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ये जो एग्ज़ाम डेट थी ये बीस इक्कीस जून है और आज तीन जून है और अभी तक इसके एग्ज़ाम फॉर्म फिल नहीं हो रहे हैं, ठीक है। तो अब ये एग्ज़ाम कब होगा जब एग्ज़ाम फॉर्म फिल नहीं हो रहे हैं? आपको पता है कि जैसे ही एग्ज़ाम फॉर्म फिल होते हैं तो उसके पंद्रह दिन बाद फिर मतलब कि एग्ज़ाम कंडक्ट होते हैं। तो अभी आप देखिए, अगर आज से आप देखें तो बीस तारीख अगर आप देखें तो यहाँ पे करीब सत्रह दिन बचते हैं। तो जब एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप होते हैं तो पंद्रह दिन तो एग्ज़ाम फॉर्म एटलीस्ट फिल होते हैं, ठीक है, ऑनलाइन होंगे। फिर उसके एक दो दिन तक वो चेंजिंग के लिए रहता है कि आप एग्ज़ाम फॉर्म में चेंज कर सकते हैं अगर कोई भी मतलब आपका कोई मिस्टेक हो गई है, कुछ आपके गलत डाटा फीड हो गया है, ठीक है। फिर उसके एक हफ्ते मतलब कि उसके जब फॉर्म फिलअप हो जाते हैं और दो दिन वो हो जाता है तो कम से कम मतलब कि पंद्रह सत्रह दिन बाद, फिर बीस दिन बाद करीब आपके एडमिट कार्ड फिर रिलीज होते हैं। और जब एडमिट कार्ड आते हैं तो एक हफ्ते बाद फिर एडमिट कार्ड आने की एक हफ्ते बाद एग्ज़ाम होते हैं। तो कम से कम मतलब एक महीने की प्रोसेस थी ये। तो हाँ, कम से कम ये बीस मई तक ये एग्ज़ाम फॉर्म आपके आ जाने चाहिए थे और आज तीन मतलब कि तीन जून हो गई है तब भी एग्ज़ाम फॉर्म नहीं आए हैं। तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि एग्ज़ाम अब इस डेट पर होगा। ये एग्ज़ाम अगर आज तीन है तो मतलब एक महीने एटलीस्ट चाहिए, तो समझ लीजिए आप कम से कम तीन आपका जुलाई तक एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे ऐसा रहेगा। और यहाँ पे आप अगर जून के लिए देखें यहाँ पर, तो अगर आप यहाँ पे मतलब फिर आप जुलाई में देखें आप, तो जुलाई में जैसे pre veterinary and fisheries test है तो ये एग्ज़ाम भी फिर आगे एक्सटेंड होंगे, क्योंकि अगर ये जो एग्ज़ाम है तो ये जून में तो अब पॉसिबल है नहीं, ठीक है। तो क्या ये अब पीपीटी का नहीं हो पाएगा। और जैसी अगर कोई डेट आती है तो मैं आपको बताऊंगी और मैं आपको नंबर्स वगैरह भी बताऊंगी कि आप कहाँ पे संपर्क कर सकते हैं। आज मैंने मतलब पीबी का जो VYAPAM का जो मेन ऑफिस रहता है भोपाल में, उनके कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह पर बहुत ज़्यादा कॉन्टैक्ट किया, तीन चार कॉन्टैक्ट नंबर पर, लेकिन कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया, ना किसी ने वो कॉल रिसीव की। ये लोग नंबर देते हैं बस कि आप लोग इस पर संपर्क कर सकते हैं कोई भी प्रॉब्लम या कुछ भी, लेकिन ये लोग कोई रिस्पॉन्स नहीं देते, ना ही कॉल उठाते हैं, ठीक है। तो अभी अब अब आप देखेंगे यहाँ पे कि जुलाई मंथ में अगर आप देखें तो pre veterinary and fisheries test वगैरह है, entrance test 2020 में diploma in animal husbandry entrance test दहेज है। तो इसकी जो टेंटेटिव एग्जाम डेट है आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये चार जुलाई है और ये भी चार जुलाई है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जैसे देखेंगे कि इन्होंने क्या किया है कि पीबीएफटी और दहेज का एक ही दिन में दोनों entrance test दिए हैं, तो ये भी बहुत मुश्किल है। अब ये चार जुलाई को अगर है तो इसका फॉर्म आज तीन है, तो मतलब कि इसका फॉर्म तीन चार दिन के अंदर अभी आ जाना चाहिए, तभी ये फॉर्म मतलब कि ये एग्ज़ाम पेपर इस दिन कंडक्ट हो पाएंगे, अदरवाइज़ ये एग्ज़ाम भी इस दिन कंडक्ट नहीं होंगे, ठीक है, चार जुलाई को नहीं हो पाएंगे।
क्योंकि कम से कम एक महीने चाहिए। अगर इन्होंने कल फॉर्म दिया, सपोज़ चार जून को आपको फॉर्म दिया तो ये पंद्रह दिन तो आपको फॉर्म भरवाएँगे, फिर दो तीन दिन वो मॉडिफिकेशन चेंज वगैरह के लिए आपको डेट देंगे, फिर उसके तीन चार दिन बाद आपका एडमिट कार्ड आता है, फिर एक हफ़्ते तक तो एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसके बाद फिर एग्ज़ाम कंडक्ट होता है। तो कम से कम इसमें बीस से पच्चीस दिन की ये प्रोसेस रहती है, उसके बाद एग्ज़ाम कंडक्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो ये भी मुश्किल है कि इस इन्हीं डेट पर हो सके, क्योंकि ये डेट कम से कम आपकी दस पंद्रह दिन और आगे शिफ्ट हो सकती है, ऐसे ही आपका पीपीटी का हो सकता है। तो आप लोग कमेंट करके बताएँ कि ये हो गए एग्ज़ाम या नहीं हो पाएँगे, आपको क्या लगता है, आप अपनी राय बताएँ मुझे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आप लोग अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू करते रहें। ऐसे ही आप और एग्ज़ाम भी देखेंगे जैसे, और इन्होंने सबसे बड़ी प्रॉब्लम मैं यहाँ पे बता रही हूँ, जैसे इन्होंने क्या किया है कि ये दोनों ही एग्ज़ाम एक दिन में कंडक्ट करवाए। अब जो स्टूडेंट जिसको पीवीएफटी का भी देना है, दहेज का भी, तो उसके लिए प्रॉब्लम है। सपोज़ अगर दहेज दो शिफ्ट में एग्ज़ाम होता है तो फिर आ, मतलब कि इनके लिए प्रॉब्लम ये रहेगी कि अगर उनको मान लो कि उन्होंने पीवीएफटी का भी फिल किया है तो फिर दो शिफ्ट में अगर उसका एक ही शिफ्ट में मतलब कि मॉर्निंग शिफ्ट में सपोज़ दोनों ही एग्ज़ाम का एडमिट कार्ड आ गया तो वो कैसे कर पाएगा, तो इसमें भी प्रॉब्लम है। या फिर ये ऐसा हो सकता है कि एक शिफ्ट में दहेज एग्ज़ाम हो और एक शिफ्ट में पीवीएफटी हो, तभी मतलब एक बंदा अगर दोनों फॉर्म फिल करता है तो वो एक दिन में दो पेपर ये दे पाएगा, ठीक है। और उन्होंने ये नहीं करना चाहिए क्योंकि अगर कोई दोनों पेपर दे रहा है तब भी उसके लिए मुश्किल है, क्योंकि दोनों का सिलेबस सेम नहीं है, थोड़े बहुत डिफरेंस है उसमें, तो उसको पढ़ने में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई। कम से कम उन्हें एक हफ्ते का तो गैप देते, तीन चार दिन का तो आराम से हो पाता, ठीक है। तो इसमें भी प्रॉब्लम रहती है, पता नहीं ये लोग कैसे क्या करते हैं। तो ये सारा मैंने आपको यहाँ पे बताया हुआ है। अब आप जैसे यहाँ और आगे देखें अगर, तो यहाँ पे जैसे प्री एग्रीकल्चर टेस्ट है तो ये सारे तो अभी आ, मतलब लेट हैं, तो इनकी शायद ये अपने टाइम पर हो जाएं, लेकिन अब कुछ कह नहीं सकते। तो पीपीटी का तो मैंने बता दिया है कि अभी जून में तो बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। अब सारे जब एग्ज़ाम मतलब डिले होते जाएंगे तो ये जो एग्ज़ाम है और आगे वाले वो भी डिले होंगे, है ना। तो इस टाइप से ये रहेगा। अब जैसे MP PEB VYAPAM का कॉन्टैक्ट नंबर मैं यहाँ पे बता रही हूँ आप लोगों को, तो ये जो कॉन्टैक्ट नंबर मैंने बताया आप लोग इन पर संपर्क कर सकते हैं। तो अगर किसी का कॉल मतलब कि कॉल रिसीव कर लेते हैं तो आपको पूछना है कि ये एग्ज़ाम कब तक होंगे। जैसे आप पीपीटी का दे रहे हैं तो आप पूछेंगे कि सर, सर मैं मैं मतलब पॉलीटेक्निक का मुझे देना है तो फॉर्म कब आएंगे, कब एग्ज़ाम होगा, आपको कुछ आइडिया हो तो बताएं। और जो डेट थी टेंटेटिव डेट एग्ज़ाम की वो उस पर हो पाएगा या नहीं, फॉर्म क्योंकि आए नहीं है, कब हम लोग भरेंगे, कब फिर मतलब क्या शेड्यूल रहेगा, क्या रहेगा, क्या कैसा, तो पूरी प्रिपरेशन आपको पूछना है, ये सारे क्वेश्चन है ना। तो आप लोग अगर किसी का कॉल वहाँ पे लग जाता है तो वो लोग भी मुझे बताएं कि क्या उनकी बात हुई है और क्या कैसा। तो ये जो तीन नंबर मैंने यहाँ पे बताए हुए हैं ये आप लोग देख सकते हैं, है ना। तो इन तीन नंबर पे आप लोग कॉल करके वहाँ पूछ सकते हैं। ये आ, मतलब VYAPAM MP PEB का कॉन्टैक्ट नंबर है, संपर्क नंबर कि आप लोग कोई भी कंप्लेन करना हो या संपर्क करना हो, कोई शिकायत हो या कुछ पूछता है तो आप लोग इन पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आप लोगों को बस मैं यही इन्फॉर्म करवाना चाहती थी कि अभी तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि ट्रेन वगैरह भी स्पेशल ट्रेन ही चली हैं अभी, जो और ट्रेन वगैरह नहीं चली हैं। और जो पीपीटी का ये एग्ज़ाम जो आपका होता है ये आपका ऑनलाइन होता है, pre polytechnic test, ये सारे ही जो ENTRANCE TEST है वो ऑनलाइन होने लगे हैं। तो अगर जैसे आप pre polytechnic का देखें तो अभी मतलब कि ऑनलाइन कैसे वो कंडक्ट करवाएंगे ना, उनके पास कोई अभी इतना ज़्यादा सिस्टम है ना सिक्योरिटी है।
ठीक है ना? और ना आने जाने के लिए अभी बहुत ज़्यादा छूट मिली हुई है, तो कैसे ये एग्ज़ाम कंडक्ट होगा तो वो देखते हैं फिर कि क्या होता है। अगर जैसे मुझे कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है मैं आपको बताती हूँ। तो आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और जिन लोगों का भी पेपर पीपीटी वगैरह का, तो वो लोग अभी जब पढ़ाई कंटिन्यू करें, क्योंकि एग्ज़ाम अभी तो नहीं होगा, तो टेंशन मत लें, आराम से पढ़ाई करें। और जब भी होगा तो मैं इन्फॉर्म करूँगी। आप लोगों को कॉन्टैक्ट नंबर भी बताए तो आप लोग उस पर भी कॉल वगैरह करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें वीडियो को। जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं वो लोग चैनल पर जाकर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching watching my videos. Please like share and subscribe. Thank you.